हालो स्टूदेंट्स, गुद मॉर्मनिंग टू अलो फ्यू, आई एम दिनेश कुमार कुमावर, लेक्ट्ट्रल इन सिविल इंजिनेरिंग एट सरिकोपुल वर्मा गौर्मेंट पॉल्टक्रिक, कोलेज परत्पुल, टूटें वी विल डिसकस अबाउट लिंटल, आई हम द होते हैं, तो अगर मैं बात करूँ, अगर जिसे मान लो आपको एक कमरा बना रहे हो आप, ठीक है, हम उस कमरा बना रहे हो, तो कमरे की चार दिवारे उती है, जिसमें कही न कही एक दिवार पे आपको विंडो पर वाइड करानी होगी, तो कही न कही एक दिवार पे आपको दौर परवाइड करवाना होगा तो जिसे माहन लो आपकी 12 पुट की दिवार है टोटल आपको कर्षटक्शन करना 12 पुट की दिवार का और उसमें आपको 7 पुट की ग्राउंड से 7 पुट की उचाईद पर आपको तक आपको दर्वाजा चोड़ना है तो उपर का जो फांच पुट का और करने के लिए हम क्या करते हैं जितने चोड़ाई और जितने उचाई का दर्वाजा पन चोड़ रहे हैं उसके उपर एक होरिजिंटल मेंबर रख देते हैं वो उस होरिजिंटल मेंबर से उपर बाकी दिवार को बाकी दिवार कर स्ट्रक्शन करना जारी रखते हैं ठीक है तो जो फो होरिजिंटल मेंबर हमने उस ओपनिंग स्पेस पर रखा जहां पर अपनी वो दर्वाजा प्रवाइड करवारा है उस होरिजिंटल मेंबर को ही हम बोल देते हैं अपनी आम बसा के अंदर उसको हम बोलते हैं मठोर यहां तक आपको मैं मानता हूं कि यह चीज़ समझे में आदे तो अब इसकी टेक्निकल रेफिनिशन एक बार पढ़ लेते हैं अपना जैसा कि आपकी सामने लिखा हुआ है कि say a situation is holding to me frightening which is palace across, openings like doors, windows, etc जो अपना ओपने इसपेस था उसके उपर अपने जो horizontal मेंबर पही देखा के साथा से आगे क्या कर्ष्द को सकते हैं तो उस होरी जिंटल मेंबर को ही अपने क्या बोल देते हैं लिंटल बोल देते हैं जैसे मान लो इस डायग्राम में आप देपो ये दिवार आपको इस दिवार का आप कर्स्ट्रक्शन कर देते और यहां पर कोई ओपनिंग स्पेस आपको प्रवाइड करवारना था चाहिए यह विंडो हो सकती है या तो यह आपका डोर हो सकता है तो आपने कहा किया है यह इतनी यहां से लेकर यहां तक का इस पेसी ओपनिंग है इतनी हाइट का आपको देना था पर इसके ऊपर भी दिवार का कर्स्ट्रक्शन आपको जारी रखना था तो इसलिए अपन यहां से यहां तरक अपन क्या करेंगे यह अपन ने एक horizontal member प्रवाइड कर दिया ताकि इसके ऊपर का यह जो प्रस्टक्शन है यह अपन जारी रख सकते हैं अब यह horizontal member अपन यहां आप देख रहे हो कि यह दिवार के कुछ horizontal member opening space तो यहां से लेकर यहां तक ही है पर जो यह member की लंबा है वो कुछ दिवार के अंदर तक है ऐसा इसलिए करते हैं ताकि यह जो ओर्जिंटर मेंबर के उपर का जो पार्ट है इसका लोड इस ओपनिंग स्पेस में ने आकर इधर साइड में ट्रांसपर हो जाए यह एक ट्रैंगूलर सेप के अंदर लोड का इसका ट्रांसप को मेंबर पर वाइड कर वाया है और इसी को हम लेंटल बोल देते हैं आगी देखते हैं इस टेक दा लोड कमिंग फ्रॉम दा स्ट्रक्चर अबाव इट एंड ग्यू सपोर्ट यह जो ओर्जिंटर मेंबर क्या कर रहा है यह इसके ऊपर कर जो इस ट्रक्चर है आपने कर स्ट्रक्चर किया है इस और जेंटल मेंबर इस कर जो लोड आ रहा है उसको यह साइड में इसको ट्रांसपर कर रहा है इट इज आल्सो अब यह क्या होता है इट इज आल्सो टाइफ ए बीम दा विर्थ ओफ विच इज इक्वल टू विर्थ ओ बोल एंड एंड ओ विच आर बिल्ट इंटू दा बोल बोल इज आर वेरी इजी तू कंस्टरक्ट एज कंपर टू आर्चेज यह क्या होते हैं क्योंकि यह जो चीज है ना यह हो जेंटल मेंबर को आपन बीम की तरह ही विर्थ जे आपको का तरह होता नहीं विर्थ आपका इस हों तो इनल का रखना होता है और यह जो इसके ऐंड कर देते हैं जिसके साथ आप उपर से जो लड आ रहा है वह इस डाल ही opening space पे ने आकर इन दिवाद की इस built area की सायता से दिवाद पर transfer हो जाए यहां इसका आप मुझे से मालू यह अगर हो जेंटल मेंबर का लोग उपर हो जेंटल मेंबर के उपर जो structure है अगर इसका इस पर आजाएगा तो यह correct हो जाएगा तूर जाएगा ठीक है तो यह होगी आपके लेंटल की डेपिनेशन अब बेरिंग ओफ लेंटल इस बेरिंग प्रोवाइडल सुट भी minimum of three cases मतलब इसको अंदे कितना दबाया जाता है वह अपन या तो 10 cm था हाइट ओफ लेंटल बीम इतना इसको पन भी या रखते हैं अब हम बात करते हैं टाइपस ओफ लेंटल्स की किलेंटल्स जो है वह आपके कितने टाइपस के होते हैं तो यह हम देख रहे हैं कि लेंटल्स आपके किपने दैट पकी हो सकते हैं कि पहला देखो, ये पहला देखो ये टिमबर लिंटरल सा लिंटर हो सकते हैं स्टोन ब्रेइग सिटीन, रिइंफॉस्त कंक्रेट लिंटर और रिंफॉस्त ब्रेइग से लेटल तो यह 3-6 डाइट के आपके हो गए जिसमें पहला है तिम्बर, स्टोन, ब्रेक्स, स्टील और रेन्पोर्ड और रेन्पोर्ड ब्रेक्स लेंटल तो यह आपके टाइप्स हो गए इसके लेंटल के आगे हम बात करते हुए तो यहां देखिए यह जो आपके सामने फिकर इसके अंदर यह टिम्बर लेंटल का एक्जाम्पल है तो देखो यह यह आपको यह दोर देना था दिवाज के अंदर और इसके ऊपर यह ओपनिंग स्पेस है यह जो दर्वाजर जान दिया है अगर दो चनल मेंबर आपका वुड का होगा लकड़ी का होगा तो इसको हम टेबर लिंटल बोलेंगे अब यह इसका फिकर दिखाए गया है यह दिवारे ओडि टिमबर का आपने तिमबर का आपने ओजिने मेंबर परॉइड करने अपसर ये जो इसका टिमबर का लिंटर साफ देखोगी तो यह अपन जो कच्ची बस्तियों मन देखते थे न जहां पर आपन बोलते हैं च्छान न जो कच्छे घरों में इसको अपने कि ज्यादव स्क 550 इंच के देखते हैं उसके उपर जो है तो इसको हम जीम 2 बोल दहें कि लैडिव औरफे तो यह यह जो आप का यह इसके श्रूर्ण ठीक्टरिखंग थो یہ मूं चेंदर इसमें ये जो structure है ये आपका stone का बना हुआ है ठीक है तो ये जो window है ये जो window है इसके ऊपर ये आपने ये जो horizontal प्रवाइद करवाया है ये horizontal member का ये horizontal member अगर stone का हो तो उसको हम stone lentil बोल देंगे next आपका example है bricks next आपका brick lentil तो ये जो आपने opening space प्रवाइद करवाया है जिस पर door है door के ऊपर ये arch type से आपका जो लिंटन है ये bricks का है इसलिए इसको हम बोलेंगे bricks type के lentil next आपका reinforced bricks lentil ये जो आप देख रहे हो इसमें ये जो आपका opening space है और इसके उपर ये जो bricks plus reinforcement का horizontal member प्रवाइद करवाया हुआ है इसको हम बोलेंगे bricks reinforced bricks lentils इसके diagram में अगर देखेंगे इसमें bricks plus reinforced दोनों है तो और उसके ऊपर ये horizontal member आपका लगा हुआ है और उसके ऊपर ये आपका test action हुआ हुआ है तो इसको हम types बोल देंगे इसमें ज्यादा समझने के आपको दिक्कत नहीं है ये ध्यान रखना है कि जो आपने types of lentils पढ़े हैं उनके figure आपको ध्यान में होने चाहिए तो ये figure देखके आप पता लगा सकते हो कि ये bricks egg ये stone egg ये timber egg क्या क्या है ठीक है नेक्स्ट है आपका steel linters तो ये जो opening space आप देख रहे हो दोनों तरह भी ये bricks की wall है और उस opening space के ऊपर आपने ये horizontal member provide कर वाया है जो steel का है इसलिए इसको हम बोलेंगे इस्टिल लेंटल्स उसके बाद आपका आता है नेक्स्ट है आपका फिर्पोस्ट सेमेंट कंक्रीट लेंटल्स और सेसी लेंटल्स तो ये जो अपन जो आज की चिनों में सबसे ज़्यादा जो यूज करते हैं इसलिए जो आज के लेंटल्स है वह सबसे ज़्यादा एफेक्टिव और आज की डोल्स में प्रवायाइड करवाते हैं की जाने बारे लेंटल्स है तो पर पारते हैं इसके बारे में इससे फूफर में ऑ्रस्थ येजि़ डर्वादरों युदो या and for any spawn the window of width of lintels is equal to width of wall main reinforcement is provided at the bottom and half of these bars are crammed at the end shear steps are provided to register transfer CCR क्या मतलब हुआ इस चीज़ का मतलब यह हुआ कि आज की दोर में हम सबसे ज्यादा अगर कोई horizontal member AJ rental provide करवाते हैं तो वो है RCC एसा क्यों एसा इसलिए क्योंकि आज से स्टेंट अच्छी लेते हैं रिजिटीटी इनके अच्छी होती है फायर रेजिस्टेंस होते हैं economy भी होते हैं और construction भी इनका easy होता है जैसे अगर अगर अपन बूडन कट बूडन लेक्टर परवाइड करवाते हैं तो वो कम कम डूरेबल होता है और स्टील वाला अपने को कोश्टली बड़ता है तो यह जो आर्ट से हैं यह हम किसी भी साइज से किसी भी दाइमेंशन में प्रवाइड कर वा सकते हैं और हर केस में यह economical भी होते हैं और हर केस में यह suitable होते हैं और जो लेंटर्स है उनको अपन डिजाइंड भी यह जी बीम ही करते हैं बीम में आप देखते हैं लिटर अक्सिस के उपर का जोन जो होता है वो कंप्लेशन जोन होता है वो नीचे वाला जोन जो है टेंसेन जोन होता है और टेंसेन में ही अपन इस्टिल इन्पोस्मेंट पर प्रवाइड कर वाते हैं ऐसा का ऐसा ही अपर लिंटर को डिजाइन करते हैं उसके अंदर भी सेम केस सेम रूल फोलोवर देते हैं अब जो CR steps are provided to register transverse CR और जो CR को register करने के लिए हम क्या करते हैं इनके अंदर steps को provide करवा देते हैं जैसा कि आप सब ने भी इनके अंदर पढ़ाई ही होगा अब हमें बात कर लेते हैं जो लिंटर है उस पर कौन-कौन से लोड आएंगे तो types of design load on लिंटर तो इस पर सब सब पहला तो क्या होगा self weight और dead load लोड लिंटर का खुद का self weight होगा वो उस पर आएगा एक तो और जो उसके उपर opening के उपर जो structure बना होगा constructed structure होगा उसका dead load आएगा तो dead load of the wall above opening फिर उसके उपर अगर कोई slave डाल रखी है live load और dead load भी उसका भी transfer होगा by the wall over opening और भी यह जो wall का खुद का भी opening पर जो load होगा वो भी आएगा तो यह थे लिंटर पर आने वाले loaded आगे बात करते हैं dead load of the wall above the lintel जो लिंटर के उपर का wall का जो load आएका वो किस way में transfer होगा उसके बादे में हम इस video में बात कर लेते हैं यह यह triangular से अंदर जो लिंटर के उपर का load है वो लिंटर पर transfer होगा एक तो इस तरीके से और दूसरा यह 60 degree संभव होती दूज और यह 45 degree दोनों के में यह आपका जो है transfer हो सकता है तो यहाँ देखोगे आप इदे देखो यह जो इसके यह लिंटर था आपने प्रवाइड करा रखा है उसके ऊपर यह space है और इसके यह जो space है इस पर कोई भी वोल का वोल जो है constructed होगी तो उसका क्या है लोड के से transfer होगा वो इस तरीके का इस wave में जाएगा और इस तरीके का इस wave में जाएगा तो क्या होगा जो इस वोल के लिंटल के उपर का वोल है उस पे जो लोड आ रहा है वो तो इस टाइंगल में इसका लोड टांसपर हो रहा है और जो खुद का लोड है वो इस तरीके से यूडियल फोरम के अंदर इसका तो सेर्फ वेट है उसका डाइगा इसने यहां इस तरीके से दिखा रहा ह दूसरे में आप देखोगे तो यह लिंटन है यह आपके इस पर ओपनिंग स्पेस है और यह जो इसके ऊपर लिंटन के ऊपर जो वोल कंस्ट्रक्टेड है मालोस की हाइट एज है तो वो इस तरीके से लोड का ट्रांसपर हो जाएगा ठीक है तो यहां पर यह सब डिस्ट्रि आने है एल और यह अगर ट्रांगूलर एल बाइट तक जाता है तो आपका यह 45 डिगरी के एंगल पर ट्रांसपर होगा और अगर ट्रांगूलर आपका एज इस से ज्यादा जाता है तो वो 60 डिगरी एंगल पर इसका लोड ट्रांसपर होगा तो यह था आपके इस वीडिय में हैं वो टाइप सब लेंटल है लेंटल की रेपनिशन है और यह सब है ठीक है तो थैंक्वी सो मुझ